बहुआ प्रोल प्रिजेंड होता जाना प्रभू साहरता करें बहुराद दिवीशू हनुमान अब कोई दुविदा नहीं जो तुम्हें रोख सके जाओ मानेरों की रक्षा करो जो आ गया प्रभू मंगल मूरतियन जनिनन्दन जै हनुमान जै शी राम और रगुवर नंदन जै शी राम जै हनुमान जै हनुमान मुझे किसी भी प्रकार बहु अस्त्र के प्रभाव से हमारी वानर सेना को रक्षित करना होगा वानर और वनवासी आज कुछ भी कर लो तूम वरन तू रावन के शारे का सामना नहीं कर पाओ गेता अपने संपूर्ण बल समस्त अस्त्रों का प्रयोक कर लो रावन परन तू अब तुम्हारे रूप में अधर्म की पराजय अत्यंत समीप है तुम्हारे प्रदेक अस्त्रगा उचित प्रदियुत्तर प्राप्त होगा तुम्हें हुआ इसके पूर ये महराथ सुग्रेव और अन्यसैनिकों को कोई क्षधी पहुचाए मुझे इसका मार्ग परिवर्थित करना होगा मुक्ति का पीश दो विधा से पाई बहु अस्त्रा से सफ को बचाई नव उर्जाती का पिनव आसा धर्म योधा शक्ति संचारा संकट नितने आवे भाई धर्म पथिक पर जाने उपाई जुच गए दो उक पीर घुना था अब अधर्मा को निकट वे नाशा महाबली हरुमान की महाबली हरुमान की मित्र पुना मेरे जीवन की रक्षा करने के लिए मैं तुम्हारा अभारी हूँ सर्वप्रथम इस महाअस्त्र को स्थाई रूप से रोखने का उपाई ठूणना होगा मुझे इसके पूर्व की अकाश मार्ग से आने वाला अज्यात संकट और कठनाई प्रस्तूत कर दे हाँ है हाँ है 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 हाह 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 हुँ इन हुँ बास, ख्लान्ट हो गय होगे तुम बनवासे। मेरे स्वार से तुम्हें मृत्यू के रूप में चिर्शांती प्राफ होगे इस युद्ध में मेरी नहीं अधर्म की मृत्यू निश्चित है रहा है कि अफ फ्राफ और मृत्य है हम एड़त Scout हम एतना लाओत तो लंकेश रावर ने वर्षा रूपी राक्षसों की वर्षा करवाई है अर्थात मुझे इन में से एक को भी धरती का स्पर्ष नहीं करने देना है इन्हें कैसे भूल गया था मैं अब मेरा बहुवास्त्र प्राकास से आए हुए यासुर तुमारा अंत करेंगे तो च्वानार और बनवासित्थम तुमारा बद करने का पार सुक्तों लंकेश रावन को ही प्राप्त होगा इसका नाश नहीं हो सकता इन सब समस्याओं की जड़िये तो अच्छ वानार है जब तक ये वानार जीवित रहेगा एपूरे कागरता के साथ सुनवासी से युद कर ही नहीं पाऊंगा संकट मोचन हनुमान के होते मुझे सेना की कोई चिंता नहीं है अब मैं एक कागरता से रावन से युद कर सकता हूँ और वास्त रोस्त तुछ वानार को व्यस्त रखेगा इस अंत्राल में मैं इस अन्वासी को हंत कर दूँगा अंन्वासी को व्यस्त रहा कि अंप संस्त रहा को यज व्युद कर दो व्या व्युद ही व्युद अंव व्युद व्युद वानर तुमने सदेव लाक्षासों को सताया है परंतु आज हम तुम्हें प्रतारित करेंगे और लंकेश रावन को विजय बनाने में उनकी सहायता करेंगे क्यों ब्रता हो प्रता हो सहायता तो अवश्य करोगे तुम सब रावन की किन्तु उसके विजय के लिए नहीं उसके पराजय के लिए हुआ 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 हाहुआ हाहाह엔 आज माता की सुरक्षा नहीं तो क्या हुआ तुमारे याश्टर शाष्टर मुझे आहात्र नहीं कर पाएंगे वनवासे अपने स्भ्यों को मिटा दो अपने प्रभू के कार्य में कोई भी संकटाए परंतु मैं कभी भी पीछे नहीं हटूंगा विंदुनमाली है हम महांतम से महांतम योद्धाओं को पीछे हटाना आता है हमें मेरे दृष्टी अस्तर का भी कोई प्रभाव नहीं हुआ इस दृष्टिवानर पर है यहाँए़ अधाई है नहीं इस परकार तो ही एमे जीवित नहीं चुप है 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 तरकार तो यह मेरे जीवित नहीं चुप हा, भाता विन्दूनमाली इसलिए, सरु प्रतम अपनी युजना अदो, सार लंका की पिछWI पर उतरना चाहिए पिर इसका संधार करेंगे हम सर, प्रतम उत्रो, फिर संधार करो सर प्रतम उत्रो, फिर संधार करो ये दुश्ट राक्षस क्या करने का प्रयास कर रहे हैं। दर प्रत वोत रोओ, फिर सगहार करो। इन्हें धर्ती का स्पर्श नहीं करने दे सकता मैं। हर्वार,你 की चेशरोगा, हमाने दूना 15 मेंअगि defend against Miss in Q's तक सुष्ब़री, तक सफर्सॉल 9 में मार्णी वही कर दोर्णव करों vivid दिए प्रांद्ञ नहीं विह ये नवीन दुविधा उत्पन्न हो गई इन असुरों को रोकना भी आवशक है और बहु आस्त्र का मार्ग परिवर्थित करना भी अब क्या करू मैं? वनवासे! तुमारी संपूर वानर सेना पर महास्तंकट चाया हुआ है च्रीक्री मेरा वहु आस्त्र और मेरे यास्त्र वाग किसी को भी जीवित नहीं छोड़ेंगे जब तक हनुमान है वहाँ मुझे चिंता करने की कोई अवशक्ता नहीं रावन यदि ये राक्षस लंका की पृत्वी तक पहुँचने में सभल हो गए तो अजय हो जाएंगे और यदि वो बहुआस्त्र वहां तक पहुँच गया तो संपूर्ण सेना का विनाश कर देगा उसकी शक्ती में भी व्रिधी हुई है कोई तो उपाय अवश्य ढूनना होगा जिससे दोनों ही मायावी हमारे मार्क से मिठ जाएं कर दोल जा रग्यग कर तो कि अंभी कि मैंने तुमसे कहा था ना रावन जब तक हनुमान वहां पर हैं मुझे चिंता करने की कोई आवशक्ता नहीं धर्म के मार्ग में कोई भी बाधा अधिक देड़ तक नहीं ठिकती है तुवस्त है वो उसे कोई निरस्त नहीं कर सकता इस समय इनका पीछा करने में समय व्यर्थ नहीं गवाना चाहिए मुझे यदि ये लॉट कर आए तब इनका कोई उपाय करूँ परंतो अभी इस बहु आस्तर को नश्ट करने की कोई युपती सोचनी होगी अच्छा हूँ आज मुझे समय पर वहां से निकल गए अन्य था वो वानर आज हमें भी नश्ट ब्रश्ट कर देता हाँ भ्राता बिंदनमाली लंका के प्रिथ्वी पर अपने पौटी खाने के पूर्वी इस वानर ने हमें यमलोग भीज दिया होता उजित समय पर इसका प्रतिशोध लेंगे हम अब समय आ गया है सक्षय अस्तर का कोई उपाय करने का मैं बहुआस्त्र हूँ बहुआस्त्र अर्थात? धनवंत्री जी के अमरित से निर्मित है ये मैं धन्वंतरी देव की अम्रित की शक्ती से निर्मित बहु आस्त्र, अपने लक्ष को समाप्ट कर देता हूँ, इस तुम मुझे कोई समाप्ट नहीं कर सकता। मुझे इस आस्त्र को ख्षीर सागर ले जाना होगा। जै श्री राम। यह क्या कर रहे हैं हनुमान। जब यह मात्र एक छोटा सा बान था, तब विभीशण जीने से रोकने का प्रयास किया और आहत हुए। और अब जब यह पूर्ण रूप धारन कर चुका है, तब हनुमान जी से कैसे रोकेंगे। अनुमान के मिस्तिष्क में अवश ही कुछ उपाए होगा। जब तक वो राम काज में सफल नहीं हो जाते, अनुमान प्रयत्नशीर ही रहेंगे। जे श्री राम अनुमान? प्रभू, अब शीग्र सारे अवरोद मिटाकर सभी शत्रो का नाश कर यहां आए और ले जाए अपनी सीता को यहां से। जिस देवी ने मेरे साथ वनवास पर आकर पूर में ही अने को कष्ट उठाए। उन्हें इस रावण ने अभी तक कष्ट में रखा है। मुझे किसी भी अवस्ता में आज इस दुष्ट का अंत करना ही होगा। योध्धा वही सफन होते हैं जिने शत्रों की शक्ति का भान हो और स्वयम पर आत्म विश्वास हो। कर दो और आत्म विंयाक हो。